दोस्तों नमस्कार, Piping And Mechanical Gyan में आपका स्वागत है। इस वीडियो में जानेंगे oil and gas refining plant, petrochemical plant में use hone wale valve के बारे में। वाल्व क्या होता है, वाल्व कितने टाइप का होता है और कौन सा वाल्व कहाँ यूज करते हैं। तो आइए जानते हैं वाल्व क्या होता है। वाल्व एक मैकेनिकल डिवाइस है। वाल्व का main method fluid, liquid, gas, vapour, slurries के फ्लो, प्रेशर, डायरेक्शन को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। वाल्व प्रोसेस Piping सिस्टम में मोस्ट कॉमन यूज कंपोनेंट है। इसको ऑटोमेटिकली या बाय हैंड ऑपरेट किया जाता है। इसको सर्विस रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिजाइन किया गया है। वाल्व फंक्शन के अकॉर्डिंग जनरली पांच टाइप का होता है और कुछ स्पेशल टाइप का भी वाल्व आता है। तो पहले जानते हैं पांच टाइप के वाल्व के बारे में। Manual valve, check valve, safety relief valve, control valve और diaphragm valve. अब जानते हैं मैनुअल वाल्व के बारे में। मैनुअल वाल्व ऑपरेटर के द्वारा मैनुअली ऑपरेट किया जाता है, जिसका बेसिक यूज फ्लो को बंद और खोलने के लिए किया जाता है। मैनुअल वाल्व तीन प्रकार का होता है: vertical slide valve, stopper type closure valve, rotary type valve. Vertical slide type valve में स्लाइडिंग वर्टिकल डिस्क और पोर्ट के द्वारा वाल्व को बंद और खोला जाता है। इसमें gate valve आता है। Gate valve gate valve wedge shape में होता है। gate valve हमेशा फ्लो के परपेंडिकुलर क्लोज या ओपन होता है। gate valve फ्लूइड को रोकने या चालू करने के लिए यूज किया जाता है। gate valve हमेशा फुली ओपन पोजीशन या फुली क्लोज पोजीशन में रहता है। gate valve दो प्रकार का होता है, rising stem and non rising stem. Rising stem में जो यह स्क्रू रॉड टाइप का होता है, इसको स्टीम बोलते हैं। जब वाल्व के व्हील को घुमाते हैं तो स्टीम ऊपर नीचे आता, आता जाता है। और नॉन राइजिंग स्टीम में यह स्क्रू रॉड वाल्व के अंदर ही होता है। इसमें एक इंडिकेटर लगा होता है जिसको उसका पोजीशन पता चलता है। जहाँ स्पेस का अभाव रहता है वहाँ पर इसका यूज होता है। नेक्स्ट है स्टॉपर टाइप क्लोजर वाल्व। इसमें दो प्रकार का वाल्व आता है, globe valve, needle valve. Globe valve linear motion valve होता है जो फ्लो को स्टार्ट, स्टॉप और रेगुलेट करने के लिए यूज किया जाता है। globe वाल्व का डिस्क फ्लो पथ से टोटली रिमूव या क्लोज किया जाता है। Needle valve needle valve long tapered सुई के नोक जैसा स्टीम का एंड पॉइंट होता है। needle वाल्व इंस्ट्रूमेंट में यूज होता है, जहां पर फ्लूइड का कंट्रोल एक्सट्रीमली एक्टिव चाहिए, जो स्मॉल बोर पाइप में यूज होता है। अगला है रोटरी टाइप वाल्व। इसमें रोटेशनल मूवमेंट के द्वारा वाल्व को क्लोज या ओपन किया जाता है। इसमें तीन प्रकार के वाल्व आते हैं, ball valve, plug valve, butterfly valve. Ball valve ball valve rotary motion quarter turn valve होता है। इसके डिस्क का शेप बॉल जैसा होता है, इसीलिए इसे बॉल वाल्व बोलते हैं। यह क्विक एक्टिंग टाइप का होता है, इसमें लीक होने का चांस कम रहता है। यह गेट और globe वाल्व की तुलना में स्मॉल और लाइट वेट का होता है। Plug valve plug valve quarter turn rotational motion type का वाल्व है। इसके डिस्क का शेप प्लग जैसा होता है, इसीलिए इसे plug valve बोलते हैं। यह क्विकली ओपन और क्लोज होता है। इसको वैक्यूम टू हाई प्रेशर के लिए यूज करते हैं। यह अदर वाल्व की तुलना में छोटा होता है। Butterfly valve butterfly valve भी quarter turn rotational motion type का वाल्व होता है। यह फ्लो को स्टार्ट, ओपन और रेगुलेट करने के लिए यूज किया जाता है। butterfly valve को इजी और फास्ट ओपन किया जा सकता है। यह कम जगह में यूज किया जाता है। इसका वेट दूसरे वाल्व की अपेक्षा कम होता है। check valve पाइपलाइन में रिवर्स फ्लो को रोकने के लिए check valve का यूज करते हैं। इसमें फ्लो एक ही डायरेक्शन में होता है। जैसे ही फ्लो वाल्व वापस आता है, वाल्व क्लोज हो जाता है। यहाँ पर तीन प्रकार के check valve के बारे में बताया हूँ। Lift check valve lift check valve का सीट डिजाइन globe वाल्व जैसा होता है, जिसमें लिफ्ट check valve का डिस्क जाकर बैठ जाता है। इसका डिस्क प्रायः पिस्टन या वाल्व के रूप में होता है। यह हाई प्रेशर के लिए सूटेबल होता है, जिसका फ्लो वेलोसिटी हाई हो। यह हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल अपवर्ड फ्लो पाइपलाइन में इंस्टॉल करना आसान होता है, जिससे बैक फ्लो वापस नहीं आता है। दूसरा है टिल्टिंग डिस्क check valve. यह 90 डिग्री पर टिल्ट होता है, इसीलिए इसे टिल्टिंग डिस्क check valve बोलते हैं। Tilting disc check valve drinking water और नेचुरल लिक्विड के लिए डिजाइन किया गया है। इसका डिस्क पिवट पिन से डिस्क के सेंटर में कनेक्टेड होता है। इसको जनरली प्लम्बिंग एप्लीकेशन में बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए यूज करते हैं। इसका उपयोग लो प्रेशर के लिए होता है। तीसरा है swing check valve. Swing check valve में बॉडी और बोनेट होता है, जिसमें डिस्क हिंज से कनेक्टेड होता है, जो डिस्क को अलाउ करता है फ्री मूव करने के लिए। डिस्क स्विंग फ्लो को अलाउ करता है फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने के लिए, और जैसे ही बैक फ्लो होता है डिस्क स्विंग क्लोज हो जाता है, जिससे फ्लो वापस नहीं आ पाता।
Safety relief valve. Safety relief valve automatic safety device है। जब किसी भी प्रेशराइज्ड वेसल या इक्विपमेंट में ओवर प्रेशर हो जाता है तब हमारे लाइफ, प्रॉपर्टी और इन्वायरमेंट को नुकसान होने से बचाता है। जब किसी भी वेसल या इक्विपमेंट में प्रेशर ज़्यादा हो जाता है तो सेफ्टी रिलीफ वाल्व ज़्यादा प्रेशर को रिलीज कर देता है। यह दो प्रकार का होता है, psv और prv. Psv मतलब pressure safety valve और prv मतलब प्रेशर रिलीफ वाल्व। यह दोनों एक्स्ट्रा प्रेशर को रिलीज करते हैं। Psv कंप्रेसिबल फ्लूइड जैसे गैस, वेपर, स्टीम आदि में psv का यूज करते हैं। जब भी सेट वैल्यू प्रेशर पर इक्विपमेंट या का प्रेशर पहुंचेगा और उससे ज़्यादा होगा तो psv अचानक ओपन हो जाएगा और सारा प्रेशर रिलीज हो जाएगा। जबकि prv का यूज नॉन कंप्रेसिबल फ्लूइड जैसे लिक्विड फील्ड वेसल या इक्विपमेंट में यूज किया जाता है। इसमें सेट प्रेशर या उससे ज़्यादा प्रेशर होने पर यह सडनली ओपन नहीं होता है। इसमें जिस रेशियो में प्रेशर सेट किया जाएगा, फिक्स प्रेशर के बाद जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा वैसे वैसे वाल्व का प्रेशर रिलीज होता जाएगा। Control valve. Control valve set point पर सिग्नल के द्वारा फ्लूइड फ्लो, प्रेशर, टेम्परेचर और लिक्विड लेवल को फुली या पार्शियली ओपन और क्लोज करके फ्लूइड लिक्विड को कंट्रोल किया जाता है। कंट्रोल वाल्व इलेक्ट्रिकल, हाइड्रोलिक या न्यूमेटिक एक्चुएटर्स के द्वारा ऑटोमेटिकली वाल्व को क्लोज या ओपन किया जाता है। Diaphragm valve. Diaphragm valve linear motion valve है। इसका उपयोग फ्लो को स्टार्ट, स्टॉप और रेगुलेट करने के लिए करते हैं। इसका डिस्क फ्लेक्सिबल होता है। यह लो टेम्परेचर और लो प्रेशर के लिए यूज किया जाता है। अभी तक जो आपने देखा इस पांच टाइप के वाल्व के बारे में जानकारी था। अब जानते हैं कुछ विशेष वाल्व के बारे में, जैसे multiport valve, flush bottom valve, float valve, foot valve, pressure relief valve, breather valve. ये सब वाल्व स्पेशल पर्पज के लिए यूज किए जाते हैं। अब जानते हैं वाल्व के एंड कनेक्शन के बारे में। वाल्व को screwed, socket, flanged, butt weld, wafer के द्वारा किसी भी पाइपलाइन या इक्विपमेंट में कनेक्शन किया जाता है। अब जानते हैं वाल्व को कितने प्रकार से ऑपरेट किया जाता है। वाल्व को hand lever, hand wheel, chain और गियर के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। अभी तक जो आपने देखा इन सभी वाल्व को एक जगह चार्ट बनाकर दिखाया हूँ, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
दोस्तों I hope मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Piping से संबंधित किसी और चीज़ में वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और साथ साथ सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें। Be careful at work place and take care.